हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नम प्रकाश मिसनेबराट चैनल में आपका सौगित है और आज हम जो बात करने जा रहे हैं वह हमारे एक व्यूवर के क्वेशन पर उन्होंने एक क्वेशन किया हुआ था अमन खॉलना जी नहीं यहां पर नहीं हमको कमेंट किया हुआ है बोलते कि इस वीडियो इस वेरी हैलफू बट आपर वाचिंग इस वीडियो वन आ फिल द फॉर्म अनलाइन हाव तू साइन द डॉक्यमेंट डिजिटली इनके कहने का मतलब है कि वह जो आपका कैनेडा वीजा फॉर्म है इसको अप कैसे फिल करेंगे फिल तो उन्होंने कर लिया है लेकिन अब उसको साइन कैसे करना रहा है यह मेंन अपर दोक्यूमेंट डीजिटली ठीक है है और आब आप यू के लिए आप यह देखिए यहा बताय हुआ है आप वो वीडियो चेक कर सकते हैं how to fill Canada visitor visa firm करके एक वीडियो बने बनाई थी तो इसमें लास्ट में एक option है यहां पर यह देखिए यह signature of applicant तो यह signature कैसे होंगे digitally आपने इसको प्रेंट नहीं करना है अगर आप इसे online upload कर रहे हैं online upload करने के लिए अपने इसे online फिल करना है तो इसके लिए आपको signature की जरुवत होगी जो कि अपने online signature देना है तो चलिए मैं आपको एक method बताता हूँ यहां पर किस signature को कैसे करना है यहां पर एक मैंने file बना हुई यह आपके लिए just reference के लिए यहां पर how to sign documents digitally how to sign documents in adobe leader अगर आप adobe software यूज कर रहे हैं तो उसको कैसे signature करना है digitally तो इसके लिए चलिए यहां पर हम आपका suppose आपने यहां पर कहीं पर signature करना है ठीक है इस एरिया में आपने signature करने तो आप यहां पर आप सबसे पहले आप जाएंगे tools में tools में जाहिए आप यहां पर जाने के बाद आपके बाद certificates है certificates पर आप click करेंगे open ठीक है open करने के बाद आपने यहां पर digitally sign पर click करना है okay जब आप digitally sign करेंगे suppose आपने यहां पर signature करने है okay तो आपके सामने एक window open हो जाएगी जो कि आपको यह मेरे पहले का digital signature है चलिए हम यहां पर configure new digital ID हमने यहां पर सबसे पहले आपने क्या करना है digital ID क्रेट करने है अपने signatures की चलिए यहां पर हम नई ID क्रेट करते हैं create a new digital ID continue पर क्लिक करें इसके बाद save to file ओके continue ओके suppose आप अपने नाम से जो आपका passport में नेम है उस नेम से आप यहां पर डालिए अपना ठीक है नेम डालने के बाद आप यहां पर email डाल दिजिए इसके बाद continue के बाद यह आप से पूछेगा कहां पर save करना है इसको ठीक आपने signatures को अपने यहां पर कोई password देना है जो कि आप याद रख सकें क्योंकि जब भी आप file open करेंगे और stamp पर आपको जरुबत पड़ेगी अपने यह password डालना फिर same password यहां है confirmation के लिए confirm the password then save okay तो यह digital signature मैं यूज कर रहा हूं परकास सिंग के नाम से continue करेंगे यह देखिए digitally sign by परकास सिंग date time stamp यहां पर पूरा आ गया है okay यहां पर आपने pin डालना है जो आपने pin पहले create किया हुआ था okay then sign okay तो यहां पर एक file open हो जाएगी ठीक है यह बोलता है save करने को save किजिए इसको yes okay यह देखिए आपके signature यहां पर हो चुके हैं परकास सिंग के नाम से digitally signed by परकास सिंग date time stamp पूरा आ गया तो दोस्तों आपको summit में आ गया कि how to create digital signature और how to sign documents with digital signature तो इसी तरीके साब अपना Canada visa का form sign कर सकते हैं मैं यह वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि हमारे एक viewer नहीं पूछा हुआ था कि how to sign documents जिदी चली तो just उनी के लिए मैंने एक वीडियो बनाई थी तो हो सकता है यह आपके काम भी आ जाए तो मैं उमीद करता हूँ दोस्तों आपको इस process समझ माया है अगर आपको समझ ना आए तो प्लीज मुझे आप contact कर सकते हैं और मैं उमीद करूँगा आप मेरे वीडियो को शेयर करें चैनल को subscribe करें लाइक करें thank you have a good day bye bye प्लीज मुझे लाए